नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं। देख सकते हैं कि प्राथमिक शिक्षकों के बीच सबसे अधिक प्रतिस्पर्धा है। प्रारंभिक शिक्षक पद के लिए अब तक सीट से दोगुना आवेदन आए हैं। जी हाँ, अगर सीट की बात करें तो 80 के आसपास प्राथमिक शिक्षकों के हैं, लेकिन ढोल पीटा जाता है एक लाख अठहत्तर हज़ार, जिसमें से one two five, six to eight की सीट एक भी नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ, <coughs> नाइन, इलेवन टेंथ और सॉरी नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ की सीटें बाकी सब बचे हुए हैं। तो क्या प्राइमरी उस पर जाएंगे? लेकिन सरकार हमेशा ढोल पीटते हैं कि एक लाख अठहत्तर हज़ार, एक लाख अठहत्तर हज़ार, एक लाख अठहत्तर हज़ार सीट है, लेकिन उसको बांट के देखिए <clears throat> तो भी होता। अब उसको अस्सी हज़ार सीट में और बांटिए तो जनरल की सीटें तेरह हज़ार मेल का और तेरह हज़ार फीमेल का सीट है, जो कि मेल फीमेल पे नहीं जा सकते, लेकिन फीमेल मेल पे आ सकती है। तो उसमें भी देखिए तो जनरल को मात्र तेरह हज़ार सीट है। और किसी कैटेगरी के बांटते हैं <clears throat> ओवरऑल अगर बात करें तो ओबीसी का, जिसमें सात से आठ हज़ार सीट मेल का है और सबसे ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं तो ओबीसी का ही कैंडिडेट होते हैं और जनरल का होते हैं। तो ओबीसी तो खैर अपने सीट पे फाइट करेंगे और जनरल जो है जनरल सीट पे फाइट करेंगे। तो इस हिसाब से सीटों की संख्या देखिए तो बहुत ही कम है, लेकिन सरकार हमेशा कहती है कि एक लाख अठहत्तर हज़ार सीट है, कैंडिडेट नहीं मिलेंगे, हमको बाहर ही लाना पड़ेगा। खैर छोड़िए उस सब बात को, अब चलते हैं मेन पॉइंट पे। देख सकते हैं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के सीट से कम आवेदन प्राप्त हुए हैं। उच्च माध्यमिकों में सामाजिक विज्ञान की सीटें खाली रहेंगी। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। <clears throat> ये खबर पटना छप के आ रही है। हिंदुस्तान पेपर में इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है और ये अभिषेक कुमार की तरफ से प्रकाशित हुआ है। पटना हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से होने वाली शिक्षक बहाली का रास्ता साफ हो गया है। शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया के लिए आने वाले आवेदनों के अनुसार सबसे अधिक प्रतिस्पर्धा प्राथमिक शिक्षकों के बीच होगी। पहले से तो इतना ही था कि होगा ही होगा, अब डोमिसाइल हटाने के बाद इसे और ज़्यादा कर दिया गया है, क्योंकि अब जो भी सीटें ज़्यादा फाइट होगी वो जनरल में होगी, क्योंकि अदर स्टेट में आरक्षण को लाभ नहीं मिलेगा अदर स्टेट वालों के। तो जनरल का तेरह हज़ार में जो सीट फाइट होगी उसमें खचम खच खचम खच भीड़ होगी और मेरिट कम से कम 80 और 85 के आसपास जा सकता है ये कट ऑफ। पहले लग रहा था कि पचपन और साठ जो नंबर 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 लाएंगे जनरल से भी उनका भी हो जाएगा, लेकिन अब सीधे भाग गया है 80 और 85 के बीच में। अभी तक दो लाख पैंतालीस हज़ार से अधिक छात्रों ने पंजीयन कराया है। देख सकते हैं दो लाख पैंतालीस हज़ार, ये कल का अपडेट है। शायद फार्म तक अगर फार्म का डेट नहीं बढ़ता तो कम हो सकता है, तीन साढ़े तीन लाख के पास आसपास रह सकता है, या फिर और भी बढ़ सकता है, क्योंकि लास्ट दो दिन में फार्म अधिक गिरेगा, क्योंकि बहुत सारे डॉक्यूमेंट बनाने में अभी बिजी हैं जिनका डॉक्यूमेंट अभी तक नहीं बना है।
अधिक छात्रों ने पंजीयन कराया है। इसमें लगभग एक लाख अस्सी हजार अभ्यर्थियों का आवेदन फाइनल हो गया है, यानी कि एक लाख अस्सी हजार का फाइनल पेमेंट इतना लोग कर चुके हैं। <clears throat> उम्मीद है कि पाँच लाख के आसपास आवेदन आएंगे। आवेदन के लिए एक सप्ताह का समय बचा है। तीन परीक्षाओं के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। सोच लीजिए, तीन परीक्षा, one to five, nine to tenth, eleven to twelfth. BPSC की ओर से शिक्षक नियुक्ति के लिए तीन परीक्षाओं के लिए आवेदन लिए जा रहा है। इसमें कक्षा एक से पाँचवीं के लिए सबसे अधिक प्रतिस्पर्धा होगी। इस परीक्षा में भाग लेने के लिए बाहर बाहरी अभ्यर्थी भी आएंगे। Ctet सफल अभ्यर्थी भी आवेदन देंगे। अभी तक सबसे ज़्यादा आवेदन कक्षा एक से पाँचवीं के लिए प्राप्त हुआ है। कुल दो लाख पैंतालीस हजार छात्रों ने पंजीयन कराया है, जबकि इसमें एक लाख तिरपन हजार अधिक अभ्यर्थियों ने कक्षा एक से पाँचवीं के लिए आवेदन कर दिया है। यानी कि वन टू फाइव की बात करें तो डेढ़ लाख के आसपास अभ्यर्थी अभी तक आवेदन कर चुके हैं और एक लाख ऊपर जाएगा नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का ये डाटा आंकड़ा आपको बताया जा रहा है। इस वर्ग में तीन लाख से अधिक आवेदन आने की उम्मीद है। यानी कि कहा जा रहा है कि वन टू जो फाइव होगा, तीन और साढ़े तीन लाख के आसपास आवेदन आ सकते हैं। इसमें पदों की संख्या अस्सी हज़ार के आसपास है। हालांकि बाहरी लोगों को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। हमने पहले भी बताया कि जो अदर स्टेट वाले हैं वो जनरल पे फाइट करेंगे और जनरल की सीट मेल का अस्सी हज़ार तेरह हज़ार है और फीमेल का भी तेरह हज़ार, यानी कि टोटल मिला के छब्बीस हज़ार। तो मेल फीमेल के सीट पे नहीं जाएंगे, लेकिन फीमेल मेल के सीट पे आ सकती है। उनका फिफ्टी परसेंट का आरक्षण है और फिफ्टी परसेंट में भी फीमेल जाएगी। इससे पता चलेगा कि जो तेरह हज़ार फीमेल का सीट है वो भी खाली जाने की उम्मीद है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसा मांग कर रहे थे कि जो फीमेल का सीट, महिलाओं का सीट खाली जाएगा, उसमें पुरुष का, उसी कैटेगरी को पुरुष का लेने का अधिकार हो, तो विभाग ने ऐसा कोई नियम नहीं बनाया है। सीट खाली चल जाए चल जाए, लेकिन हम किसी को नहीं लेंगे। ऐसी स्थिति में सबसे ज़्यादा प्रतिस्पर्धा समान श्रेणी के अभ्यर्थियों के बीच होगी। इसका कट ऑफ हाई जाएगा। हालांकि बिहार के अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थी जिनका अंक बेहतर होगा उनका चयन आरक्षित श्रेणी में होगा। जी हाँ, जिनका मेरिट ज़्यादा होगा वो ऊपर जा सकते हैं, जिनका मेरिट सही नहीं होगा वो अपने कैटेगरी में ही सिलेक्शन कर सकते हैं। माध्यमिक और उच्च माध्यमिक सीट सीट से कम आवेदन प्राप्त हुए हैं। देख लीजिए, हाँ, संख्या यहाँ कम है, यहाँ पे डोमिसाइल हटाना चाहिए था, इन कैटेगरियों को बाहरी को लाना चाहिए था। खैर इसमें भी अभी हो जाएंगे, बहुत सारे आवेदन अभी पड़ेंगे, लेकिन वन टू फाइव में प्रतिस्पर्धा और बढ़ा दिए हैं, जबकि वहाँ पे होना ही नहीं चाहिए था। किसी भी राज्य का देख लीजिए वन टू फाइव में नहीं मिला जाता, उनका लोकल लैंग्वेज का होना बहुत ज़रूरी है। उच्च माध्यमिक में सामाजिक विज्ञान की सीटें खाली रहेंगी। वर्ग के अनुसार वर्ग सीटों की संख्या प्रारंभिक के देख लीजिए अस्सी के हज़ार आस पास पास है, माध्यमिक का देख लीजिए बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह यानी कि तैंतीस के आसपास है, और उच्च माध्यमिक का देख लीजिए संतावन हज़ार यानी कि अंठावन हज़ार के आसपास है। दो लाख पैंतालीस हज़ार से अधिक छात्रों ने पंजीयन कराया है।
अब देख लीजिए माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए सीट से कम आवेदन क्यों आए हैं वो हम बताते हैं। माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए अभी तक तय पदों से कम आवेदन प्राप्त हुआ है, यानी कि जितने सीट हैं उससे कम ही आवेदन प्राप्त हुआ है, क्योंकि बहुत सारे स्टेट एग्जाम नहीं हुए हैं, जो एग्जाम हुए हैं उसमें कैंडिडेट नहीं है। माध्यमिक में बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह पद हैं, पर अभी तक पंद्रह हज़ार आवेदन प्राप्त हुए हैं। सोच लीजिए यहाँ पे संख्या बहुत कम है। वहीं उच्च माध्यमिक में सात हज़ार आठ सौ आवेदन आए हैं, हालांकि आवेदनों की संख्या अभी बढ़ेगी। एसटीटी के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक परीक्षा में अस्सी हज़ार चार सौ दो से अधिक अभ्यर्थी सफल हुए थे। इसमें माध्यमिक के सात विषयों में तिरपन हज़ार सात सौ पंद्रह और उच्च माध्यमिक में आठ विषयों में छब्बीस हज़ार छः सौ सत्तासी अभ्यर्थी सफल हुए थे। उच्च माध्यमिक के लिए सत्तावन हज़ार छः सौ दो रिक्तियाँ निकाली गई हैं, पर उच्च माध्यमिक में सामाजिक विज्ञान और हिंदी के लिए एसटीटी ही नहीं कराई गई है। अगर ये दोनों विषय का स्टेट हो हो गया होता तो आज कैंडिडेटों की संख्या बढ़ गई होती। ऐसी स्थिति में सामाजिक विज्ञान और हिंदी विषय के लिए जो रिक्तियां निकाली गई हैं वह सीटें नहीं भरेगी। इसकी संख्या पच्चीस हज़ार है। साइंस के लिए सिर्फ एसटीटी आयोजित की गई थी और किसी का स्टेट आयोजित नहीं किया गया था। इसमें खैर जो पासिंग नंबर भी ले आएंगे उनका भी सिलेक्शन होने का चांस है, क्योंकि अभी तय तिथि के अनुसार, डेट के अनुसार सीटों के अनुरूप फॉर्म की संख्या ही सबसे कम आया है। तो जो जितने नंबर लाएंगे यानी कि पासिंग नंबर, वो सिलेक्शन उनका निश्चित है। तो एक अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, इसी तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।